पूर्ण समाज को आगे बढ़ाने के लिए बेटियों को शुक्षित करना और भी आवश्यक है बेटियों के शुक्षित होने से वह सक्षम, सबल और आक्म निर्भर बनती है मीडिया से बाचीत में उन्होंने कहा कि स्कूल कारेकरम में आज आना हुआ है यह स्कूल समाज में एक अच्छा संदेश दे रहा है बच्चों की कला शिक्षा में बेटर है जिस कारण आज स्कूल का वाशिक कारेकरम है और मुख्या आतिति के रूप में आज पहुंचने का अवसर मिला है इसके बाद उन्होंने कहा कि बजट सतर को लेकर सारे तैयारियां पूरी कर ली गई है और बजट की चर्चा अच्छे से हो सके इसको भी ध्यान में रखा गया है उन्होंने कहा कि विपक्ष की बात करे तो हर नेता को अपनी अपनी बात बोलने का पूरा समय दिया जाएगा जितना वह कहना चाहेंगे देखे एक रिपोर्ट चाहेंगे आज आप करनाल आए हैं परतिग्या करने की आवश्यक्ता है कि बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का जो संदेश शादनिय नरेंदर महोदी जी ने दिया था उस संदेश को हम पूरा करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़े सर बजट सत्र आ रहा है उसको लेकर कैसी तयार यहां है कि बजट सत्र की पूरी तयारी है बीस तारिक से बजट सत्र शुरू हो रहा है उससे पहले तीन दिन प्री बजट चर्चा वो कल स्वेरे शुरू हो जाएगी ग्यारा मजे और बजट इस बार सबसे लंबा बजट होगा अच्छा एक विपक्ष कही बार आरोफ लगाता है कि उन्हें समय नहीं दिया जाता तो इस बार समय मिलेगा उन्हे प्रयाप्ट समय मिलेगा पूरा समय मिलेगा आपकी बार हमने कहा है कि जितना भी कोई सदस्य जो है वो बोलना चाहे उसको पूरा समय दिये जाए ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद